जही दोस्तो मेर नाम है सुफ्यान और आप देख रहे हैं सुफ्यान टेक्नोलजी तो दोस्तो आज सैमसंग अपने एक एंटी लेवल की स्मार्टफोन को इंडिया में लॉंच कर दिया है सैमसंग एलेक्सी A03 core आज की वीडियो में मैं आपको इस स्मार्टफोन के बारे में स तो दोस्तो वीडियो सुरू करने से पहले एक छोटा सी माइंडर कल रात को मैं Realme 9i के बारे में सब कुछ बताया था उसके स्पेसिविकेशन, प्राइस, कब लॉंच होगा इंडिया में सब कुछ एक्स्प्रेम किया था मैं आई बोटन पर देता हूँ जली जाके क्लिक कर देखो सब कुछ बता चल जाएगा और आई बोटन के सारी वीडियो को चक आउट करिए बहुत अच्छे वीडियो पनाता हूँ आपको जहूर से पसन आएंगे चलिए दोस्तों सबसे पहले सुरुवात करते है डिस्पे से या आपको 6.5 इंच का एक HD प्लस PLS TFT पैनल मिल जाता है 270K PPI के साथ इंफिनिटी वी नॉच मिल जाता है और नीचे चिन देखने को मिल जाता है देखो यार पहली बात तो अगर आप चलो ठीक है IPS LCD पैनल नहीं दिये तो कोई बात नहीं ठीक है IPS TFT पैनल तो दे रेते PLS TFT पैनल दियो हो 8000 रुपए का स्मार्टफोन है कोई सेंस बनता है इस पड़ाये हो कुछ भी कुछ भी डिस्प्ले वाइस यह स्मार्टफोन अपने प्राइस रेंज तो क्या जो दोस्तों आपको 5-6000 रुपए के स्मार्टफोन मिलते है उनके चैसे भी आपको अच्छे स्पैक्स रही दे पाता है 5-6000 रुपए में हम लोगों को कितने स्मार्टफोन को कैमरा पकड़ाये है 8-megapixel का primary camera 5-megapixel का selfie और आपड़ देते है 13-megapixel का triple camera setup दे देते है 13-megapixel का कम से कम dual camera setup दे देते हैं चलो पांच के selfie दे दे यह कोई बात नहीं लेकिन जो main camera से उनको तो थोड़ा सा अच्छा कर देते 8-megapixel डिजर्व नहीं करता है 13-plus 8-megapixel करते हैं तो कुछ देखके भी अच्छा लगता कि हाँ पाई Samsung का anti-level का smartphone है लेकिन बहुत अच्छा dual camera setup दे देता है Cameras भी बिल्कुल भी अच्छे नहीं है दिल से वरा लगता यार अगर दोस्तों main specifications की बात कले तो यहाँ पर आपको fingerprint unlock बिलता ही नहीं है 8,000 रुपए का smartphone है और fingerprint scanner तक नहीं दी है और 8,000 रुपए का smartphone हम लोगों को सारे के सारे fingerprint scanner दे देते हैं यहाँ पर आपको eMMC 5.1 का शोर सपोर्ट पिलता है LPDDR 4X Lamp पिल जाता है 5000 mAh का बैटरी मिल जाता है लेकिन 7.75 वाट के charger को सपोर्ट करता है अरे कम से कम 10 वाट का तो charger दे देते हैं इतनी कंजूसी Android 11 Go Edition के साथ आता है कम से कम Android 11 का फूल वर्जन तो दे देते हैं देंगे कैसे क्योंकि जो smartphone का processor है वो तो धेली नहीं पाएगा क्योंकि हम इतने बेकार specs चो दिये हैं इतने बेकार specs को जो Android 11 का फूल वर्जन ने कहां से जिलेगा हम वो edition देते हैं ठीके ना वो भी ठीक से चलेगा नहीं क्योंकि इतना must processor जो दिये है अगर दोस्तों performance की बात करें तो यहां पर आपको एक बहुत ही पुराने जमाने का पुराना processor देखने को मिलता है Unisock SC9863A जो 28 nanometer के technology पे based एक octa-core processor है यार 28 nanometer के technology पे based smartphone चलेगा क्या यार वो तो दो मिनिट में hang हो के switch off हो जाएगा बंदा gaming क्या करेगा smartphone day to day life में चल जाए वो ही बहुत बड़ी बात है और आप इतना अच्छा processor दिये हो और यहाँ पर आपको IMG G8322 का GP मिल जाता है यार सैमसंग अपने न एंटी लेवल के smartphone पर थोड़ा सा फोकस करो थोड़ा सा improvement करने का कोशिस करो ठीक है ना कम से कम यहाँ पर Helio G37, G35 अरे Helio P22 तक दे रेता है यार तो भी चलता इतना पुराना processor दोगे बंदा smartphone कैसे यूज करेगा कम से कम बंदे को अच्छा smartphone तो बना के दो ताकि वो कम पैसो में Samsung के smartphone का मज़ा उठा सके एदम पूराने processor दे रहे हो कोई sense नहीं बनता है इसका यार कम से कम 12 nanometer के technology भी बेज टीक अक्टा कोर processor दे देते 28 nanometer का technology भाई वो gaming तो छोड़ो वाइल हैंक करेगा उसका सु पूँचा आफ हो जाएगा हलकी सी बात पर अब चलिए दोस्तों बात के लिटे डिजाइन और बील गॉलिटी के बार में देखो यार जो 10,000 रुपए के अंदर में स्मार्टफोंस लाँच होते हैं आठ जार रुपए के अंदर में भी जो स्मार्टफोंस लॉंच होते हैं, उनकी डिजाइन्स काफी अच्छे होते हैं, कमपनी जाधा तर डिजाइन्स पे फोकस करती हैं, क्योंकि स्मार्टफोन अच्छा दिखना चाहिए, एंटी लेवल के स्मार्टफोन है, तो भी पूल भी अच्छा नहीं लगता है, और पूराने पूराने वही कलर्स टीपिकल स्मसन के, आगे से देखो कि तो वाटर डॉप नौच नीचे चिन, लेकिन हम नहीं बोलेंगे वाटर डॉप नौच, हम तो इन्फिनिटी वी नौच बोलेंगे, ताकि सुनने में अच्छा आप जो बोलना है बोलो, नौच देदी है, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि इस प्लास्टिक बैक के साथ आता है, प्लास्टिक फ्रेम मिल जाता है, कोई स्किन प्रोटेक्शन नहीं है, बिल्डवाइस ठीक है, आट नौद लार उपरे के स्मार्टफोन ऐसे ही होते हैं, लेक इंडिया में लाउंच हो गया है, प्राइसिंग की बात कर लें, तो केवल एक ही रह मिनिट लाउंच गया गया है, 2 प्लस 32 जीबी, जिसका प्राइज है, 7,999 रुपे, 8,000 रुपे अब चलिए दोस्तों बात के लेते हैं, क्या वाकई में हम लोगों को इस स्मार्टफोन को खरीदना चाहिए, जी नहीं दोस्तों, अगर आपका बजट 10,000 रुपे के अंदर में है, 8,000 रुपे का भी बजड़ है, तो इसके तरफ बज़ जाना, इसको मत खरीदना, आपके पैसे फज जाएंगे, डूप जाएंगे, मैं आपको अच्छे अच्छे अल्टरिटीज बता देता हूँ, उनके तरफ जाओ, जो आपको लाख अच्छे स्पेक्स देंगे, ठीक है ना, ये बड़ी अच्छी बात कही है, अगर दोस्तों अल्टरिटीज की बात कर लें, त एक्नो पोवार 2 है, माइक्रमेक्स का इन 1B है, माइक्रमेक्स का इन 2B है, पोको C3 है, इतने अच्छे अच्छे स्मार्टफोंस मिल जाते हैं, भाई, इसके चकर में मत पढ़ना, भूल जाओ कि ये स्मार्टफों लाँच्छ हुआ है, आप अल्टरेटीज की तरफ जाओ, और आप मेरे बातों सेगरी करते होगे, अगर आपको दोस्तों ये वीडियो पसंद आ गया, तो इस वीडियो को तुरों से लाइक कर दो, एम करते हैं, 70 लाइक का, चल्दी से कर दो यार, और चैनल पे नहीं आगए, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, और साइट के ब और मैं मिलता हूँ आप सभी से अगले और एक नए इंफोर्मेटिव वीडियो में हमेशा अपना ख्यामने को खुसराओ, चलो, बाए! प्रियो कर दो बाए!